हेलो दोस्तों, मेरे ALLREPAIRING चैनल में दोस्तों आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं bathroom का plumbing work दिखाने वाला हूँ। ये वीडियो में आप देख देख के पूरा plumbing का कैसा काम होता है वो सीख जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं पाइप को गर्म कर रहे हैं। अभी नया नया टेक्नोलॉजी के साथ में काम करना बहुत ही आसान हो गया है। यहाँ पे हॉट एयर गन से मेरा फ्रेंड्स देखिए पाइप को गर्म कर रहा है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से काम होता है। जैसे जैसे आप नया टेक्नोलॉजी के साथ में काम करते हैं तो काम करने का मज़ा ही कुछ अलग है। यहाँ पर देख सकते हैं हॉट एयर गन से पाइप को गर्म करके नहाने ट्रैप में एकदम आसानी से सॉकेट बन गया है। देखिए कितना फर्स्ट क्लास सॉकेट बना है, एकदम परफेक्ट। तो बहुत ही सरल है अभी plumbing काम करना। यहाँ पर देख सकते हैं लुब्रिकेंट लगा रहे हैं ताकि अंदर का जो वाइसर है पाइप के अंदर का, उसके अंदर में आसानी से पाइप जा सके। देख सकते हैं एकदम आसानी से प्रेस हो गया है। तो फ्लोरिंग के दो नहाने ट्रैप के आउटलेट अपने रेडी हो गए हैं। इसी पर लगाना है उसे फ्लोरिंग के अंदर, इसी पोजीशन में लगेगा ये। यहाँ पर देख सकते हैं फ्लश टैंक माउंट हो गया है और उसका plumbing वर्क भी कंप्लीट है। तो नहाने ट्रैप का आउटलेट आपका यहाँ से बाहर जाने वाला है ड्रेनेज के लाइन में, तो उसे भी कनेक्ट करके लेते हैं। लुब्रिकेंट से क्या जॉइंट आपका आसानी से फिट हो जाता है। देखिए इस तरफ से जो होल मारा है वहाँ से अपना आउटलेट बाहर जाने वाला है। वीडियो देख देख के भी आप आराम से plumbing का काम कर सकते हैं। तो मेरे वीडियो के दोस्तों अगर आपको चैनल की वीडियो अगर आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर कीजिए दोस्तों, क्योंकि ऐसे ही नई नई वीडियो मैं अपने चैनल में अपलोड करते रहता हूँ। नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं अपना हेड शावर का और गर्म पानी ठंडा पानी का आउटलेट का भी काम हो गया है कंप्लीट। ये देख सकते हैं यहाँ पे हैंड शावर का पॉइंट निकाला है, नीचे में स्पाउट का और पूरा ड्राई वाटर फिटिंग है, प्रॉपर इंसुलेशन किया है। ब्लैक कलर में आपको जो दिख रहा है वो गर्म पानी का पाइपलाइन है, उसे टेम्परेचर लॉस नहीं होने के लिए इसे इंसुलेशन किया है प्रॉपर तरीके से।
तो यहाँ पर देख सकते हैं डब्ल्यू सी का आउटलेट के लिए भी अभी एल्बो लगा के इसे फिट करके लेंगे। कंसील फ्लश टैंक है ये वाले bathroom में, ये देख सकते हैं अपना एल्बो में फिट हो गया है डब्ल्यू सी का आउटलेट का। ये डब्ल्यू सी यहाँ पे लगने वाला है ब्लैक वाले वाइसर में। इसे अच्छी तरीके से फिट करके लेना है। जब भी आप जॉइंट करते हो तो लुब्रिकेंट ज़रूर लगाए, ताकि इसे वाइसर आप जब ज़बरदस्ती से प्रेस करेंगे तो वाइसर अंदर कटने का ये रहता है, तो उससे लीकेज भी हो सकता है, इसीलिए लुब्रिकेंट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्लश टैंक में आपका अपना जो डब्ल्यू सी है उसका आउटलेट एकदम परफेक्ट मेजरमेंट से कंपनी ने दिया है। इसके साथ में आप ऐसा प्रेस फिट करके इसी में डब्ल्यू सी का जो हैंग होने वाला है उसका भी फिक्स करेंगे। अभी इसका मेजरमेंट का भी झंझट ख़त्म हो गया है दोस्तों। इसी तरह से आप आसानी से डब्ल्यू सी को वॉल हैंग कर सकते हैं। इसका ये लॉक लगा रहे हैं, प्रेस फिट वाला लॉक है, इससे क्या है आपका इधर उधर होगा नहीं है, परफेक्ट लग गया है। तो डब्ल्यू सी का आउटलेट अभी यहाँ से सीधा बड़े वाले ड्रेनेज में जाएगा, तो उसका मे मेजरमेंट लेते हैं। तो सेम टाइम पे दोस्तों बाहर बहुत आवाज़ है, कंस्ट्रक्शन का काम चालू है, इसलिए आवाज़ में डबिंग कर रहा हूँ। एक देख सकते हैं टॉप से अपना गर्म पानी ठंडा पानी का भी काम हो गया है कंप्लीट। ये अपना शू बैंड लग गया है दोस्तों, जो आउटलेट जाएगा बाहर। अभी इसी तरह भी लुब्रिकेंट लगा के इसे भी लगा के लेते हैं।
देख सकते हैं अपना ये प्रेस हो गया है परफेक्ट। डब्ल्यू सी का आउटलेट कंप्लीट हो गया है। इसे एक बार में चेक करेंगे कि सा इसका लाइन में ढलान है कि नहीं है, ताकि पाइप के अंदर में पानी रुका नहीं रहेगा। अच्छी तरीके से स्लोप देंगे तो इसे एक बार लेवल पट्टी से चेक करना है। कम से कम आधा पौन इंची स्लोप होना चाहिए डब्ल्यू सी से, मतलब उसको स्लोप मिलना चाहिए फ्लोरिंग से, ताकि पाइप के अंदर पानी नहीं रहेगा। थोड़ा सा स्लोप में गड़बड़ हो गया है तो क्या करेंगे, जो आउटलेट का जो पाइप है डब्ल्यू सी का उसे थोड़ा सा कट करेंगे ताकि अपना नीचे वाला पाइप और थोड़ा ऊपर उठ सके। तो इसे काट के लेते हैं। वीडियो आप देख देख के भी plumbing आराम से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं चैनल को, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में भी बहुत मेहनत लगता है। तो इसे काट के थोड़ा सा राउंड अप करेंगे ताकि जो भी इसका शार्पनेस है वो निकल जाए। तो इसलिए साइड का जो है उसे ग्राइंडिंग किया है। वापस से इसे लुब्रिकेंट लगा के वापस से प्रेस करते हैं। देखिए अपना प्रेस हो गया है और वापस से इसे लॉक करते हैं। ये कंसील वाला फ्लश टैंक है और वॉल हैंग डब्ल्यू सी है दोस्तों। तो अभी अपना परफेक्टली स्लोप मिल गया है। वापस एक बार चेक करते हैं लेवल पट्टी से। आउटलेट का भी काम अपना परफेक्ट हो गया है। यहाँ पर देख सकते हैं अपना ड्रेनेज का जो है वो अपना नानी ट्रैप का आउटलेट, जो bathroom का वेस्टेज पानी है वो जाएगा। और यहाँ पे डब्ल्यू सी का दोनों का काम हो गया है, एकदम परफेक्टली हो गया है दोस्तों। इसका अभी वाटर प्रूफिंग होगा। इसके पहले और एक अपना नानी ट्रैप बाकी है, जहाँ पे शावर एरिया है, वो बाजू में भी एक वेस्टेज का नहाने वाला पानी बाहर जाने के लिए यहाँ पे भी एक ट्रैप दिया है, उसे भी लगा के लेते हैं।
उसके बाद में bathroom का पूरा आपका वाटर प्रूफिंग होगा। उसके बाद में इसके ऊपर टाइलिंग भी आ जाएगा। तो ये bathroom का मैं पूरा वीडियो आपको दिखाऊंगा, क्योंकि इसका फिटिंग लगने के टाइम का भी वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये अपना प्रेस हो गया है, अभी इसे भी लगा के लेते हैं। ये देख सकते हैं परफेक्ट सॉकेट बना है हॉट एयर गन से। ये अपना शू बैंड लग गया है बाहर जाने के लिए आउटलेट। और इसे डब्ल्यू सी का डेड कैप है ये, ताकि अंदर कुछ मिट्टी ना जाए। और ये फ्लश टैंक का, ताकि जब टाइलिंग का काम चालू हो जाए तो इसके अंदर सीमेंट या ऐसा कुछ चीज़ नहीं जाएगा, इसीलिए ये दिया है कंपनी ने। साथ में से हैंगिंग वाला बोल्ट भी लगाएंगे। तो ये अपने बोल्ट लग रहे हैं, इसे अच्छे तरीके से टाइट करके लेना है। यही बोल्ट के ऊपर अपना डब्ल्यू सी हैंग होने वाला है, तो इसे परफेक्टली लगा के टाइट करके लेते हैं। ये अपना टाइट हो गया है। इसके ऊपर अभी पी वी सी वाला स्लीव चढ़ाएंगे ताकि इसके थ्रेड सीमेंट से ख़राब नहीं होंगे, इसीलिए कंपनी ने दिया है। इसके ऊपर लगा के लेंगे। ये देख सकते हैं अपना कंप्लीट हो गया है फ्लश टैंक और उसका आउटलेट। अभी इसका थोड़ा लाइन आउट चेक करेंगे फाइनली कि सब सही है क्या नहीं है। लेवल ट्यूब से ट्रैप का थोड़ा सा मेजरमेंट लेंगे, आड़ा टेढ़ा तो नहीं लगा हुआ है वो एक बार चेक करके उसके बाद में इससे टेम्पररी सीमेंट का ऊपर माल लगाएंगे ताकि ये टेम्पररी फिट हो जाए। उसके बाद में इसमें वाटर प्रूफिंग होने के बाद में कंक्रीट का माल आ जाएगा तो ये पाइपलाइन अपना फिट हो जाएगी। तो एक बार आपको मैं पूरा लुक दिखाता हूँ। यहाँ पे हेड शावर है और ये टॉप से अपना पाइपिंग गया है, फॉल सीलिंग के ऊपर जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं।